हेलो गाइस, सो आज जो एक प्रॉब्लम हम देखने जा रहे हैं ट्री की, स्पेशली BST की, binary search tree की, uh, वो ये है कि हमें इस ट्री में एलिमेंट फाइंड आउट करना है, whether that element is present और नॉट। अगर प्रेजेंट है तो हम ट्रू रिटर्न करेंगे, अदरवाइज हम फॉल्स रिटर्न करेंगे। So hi guys, my name is Sandeep and welcome to Interview Funde. So let's start. सबसे पहले हम प्रॉब्लम स्टेटमेंट समझ लेते हैं कि ये प्रॉब्लम है क्या, then we will discuss the solution and approach one by one. Problem को समझने के लिए हम सबसे पहले एक ट्री ड्रॉ करेंगे और ये सैम्पल इनपुट जो भी हैं इन्हें समझेंगे और ट्री में हमें एक्चुअल फाइंड आउट क्या करना है, क्या सर्च करना है, that thing we will discuss. इसे समझने के लिए मैंने एक ट्री ड्रॉ कर रखा है। आप देखोगे राइट साइड में यहाँ पे रेड कलर में मैंने ऑलरेडी ट्री ड्रॉ कर रखा है। ये सेम ही है, हमारा रूट यहाँ पर 8 है, उसके बाद लेफ्ट साइड वाला हमारा 5 10 है, 5 10 के बाद आई मीन 5 लेफ्ट 10 यहाँ पर आप देख सकते हो। उसके बाद हमारा 2 6 है, तो 5 के लेफ्ट साइड में 2 and 6 and the similar minus one minus one मतलब कि 2 के कोई चिल्ड्रेन नहीं है, माइनस वन माइनस वन मतलब 6 के भी, और यहाँ पर माइनस वन सेवन। इसको फिर से देखते हैं, कुछ मिसिंग है। ये हमारी 8 वैल्यू होगी as a root, 5 10 हमारा हो गया एंड उसके बाद 2 एंड 6, 2 एंड 6 अपने आप 5 का पार्ट है। माइनस वन और माइनस वन ये आपका 10 के लिए चला जाएगा। आई मीन 10 के बाद हम हर एक लेवल वाइज चेक करते हैं। अगर आपको नहीं पता है, जो लोग नए हैं, कि हमें ये ट्री कैसे ड्रॉ करना होता है, तो ये लेवल वाइज होता है काम। हम पहले अगर आप फर्स्ट लेवल पे हैं तो फर्स्ट लेवल का मतलब सिर्फ 8। अब हम सेकंड लेवल पे जाएंगे, सेकंड लेवल पे 5 और 10 की बारी है, 5 और 10 की। फिर उसके बाद हमने 2 6 ले लिया है, इसका मतलब हम थर्ड लेवल पे जा चुके हैं। 2 और 6 ऑलरेडी, अ, 5 के, अ, लेफ्ट साइड में आ गया है, बट अब 10 के लेफ्ट साइड में क्या होना है ये भी हमें बताना होगा। तो माइनस और माइनस वन, आई मीन 10 का लेफ्ट और राइट माइनस वन माइनस वन है, इसका मतलब वहाँ पर कोई वैल्यू नहीं है। Again minus one minus one मतलब कि 2 का भी कोई वैल्यू नहीं है, बट उसके बाद माइनस वन और सेवन है, इसका मतलब कहीं ना कहीं 6 के लेफ्ट में तो माइनस वन है, कोई वैल्यू नहीं है, बट 7 राइट साइड में है। तो इस तरीके से हम ड्रॉ कर रखे हैं। उसके बाद हमारा पास माइनस वन माइनस वन है, इसका मतलब 7 के लिए भी आगे हमारे पास कोई चिल्ड्रन नहीं है। इस केस में हमें फाइंड आउट करना था क्या, यहाँ पे Two two find out करना है दैट मीन्स ये प्रेजेंट है या नहीं है। ऑलरेडी प्रेजेंट है तो उस केस में हमारा क्या है? रिटर्न होगा ट्रू वहीं अगर कोई पूछे हमसे इसी ट्री में सेकंड इनपुट में कि ट्वेल्व प्रेजेंट है या नहीं है तो ट्वेल्व के केस में क्या बनेगा ये? ये यहाँ पर प्रेजेंट नहीं है। सो, इस तरीके से आ, हमें ट्रू और फॉल्स रिटर्न करने हैं। तो आ जाइए इसका कोड डिस्कस कर लेते हैं अप्रोच डिस्कस करते हैं कि हम इसे कैसे रिजॉल्व करेंगे। ओके इसको मैं इरेज कर देता हूँ for the time being and let's jump code बहुत सिंपल रहने वाला है और यहाँ पर हम देख लेते हैं। सबसे पहले हम क्या कर रहे हैं कि चेक कर ले रहे हैं कि क्या हमारे पास जो ट्री है या ट्री ऐसा तो नहीं है ना नल है। आई I mean mean, कोई ना कोई वैल्यू होनी चाहिए इसमें। अगर कुछ ना कुछ वैल्यू नहीं होगी तो हम कैसे चेक करेंगे? आई I mean mean, नल है तो उस केस में हम फॉल्स रिटर्न कर देंगे। हमें कुछ करने की ज़रूरत ही नहीं है। अगर नल नहीं है ये वाला केस हमारा मैच नहीं होता है तो हम आगे बढ़ जाएँगे। तो पहली कॉल हमारी जाएगी एट के लिए ठीक है? पहली कॉल हमारी एट के लिए जाएगी एट को चेक करेगा क्या एट टू के इक्वल है? नहीं है तो यहाँ से कॉल आगे बढ़ेगी फिर यहाँ पर आएगी। फिर इसने क्या किया है कि एट के लेफ़्ट में कॉल बढ़ा दी। एट का लेफ़्ट क्या है? यहाँ पर फाइव। पहली कॉल एट के लिए जाएगी दूसरी कॉल फाइव के लिए जाएगी क्योंकि यहाँ पर क्या है? Root left and के। फाइव के लिए चेक करेगा अगेन कॉल यहाँ पर आएगी ऊपर देखेगा क्या ये इक्वल है के के अभी भी नहीं है तो फिर दूसरी कॉल फिर लेफ़्ट में चली जाएगी। आप देख रहे हो यहाँ पर रिकर्सिव कॉल अप्लाई हो रहा है। रिकर्सिव कॉल अप्लाई हो रहा है का मतलब कि जब तक ये लेफ़्ट साइड के नोड खत्म नहीं हो जाते तब तक ये आगे नहीं बढ़ेगा रिकर्सिव कॉल की वजह से। टू के लिए आगे बढ़ेगा, टू हमारा चेक करेगा क्या टू और टू के इक्वल है, तो हाँ ये टू और टू के इक्वल है, तो यहाँ से हमारा ट्रू रिटर्न हो जाएगा। कहने का मतलब कि आगे बढ़ने की ज़रूरत ही नहीं है, ये यहीं से रिटर्न रिटर्न कर देगा ट्रू और हमारा क्या होगा, और ये फंक्शन ट्रू रिटर्न कर देगा और हमारा सॉल्यूशन एक्सेप्टेड हो जाएगा। ठीक है, अब एक ऑड सिनारियो की बात कर लेते हैं, फॉल्स वाले सिनारियो की। इसको मैं कर देता हूँ इरेज। एक फॉल्स वाला केस भी हम देख लेते हैं so that everything should be clear. ये मैंने कर दिया इरेज। फॉल्स वाला सिनारियो क्या हो सकता है, अब ध्यान से देखो। फॉल्स वाला सिनारियो ये हो सकता है कि हमें फाइंड आउट करना है क्या, twelve, twelve which is not present. Twelve हमारा प्रेजेंट नहीं है ट्री में, तो उस केस में हम सर, पूरी सर्चिंग लगा देंगे। फिर से आते हैं, पहली कॉल हमारी एट के लिए जाएगी यहाँ पे, यहाँ पर लेफ्ट के लिए एट चेक करेगा नहीं इक्वल है, फिर हमारी लेफ्ट के लिए कॉल चली जाएगी, फाइव के लिए आएगी, फिर चेक करेगा कि ये फाइव के लिए इक्वल नहीं है, फिर ये टू के लिए कॉल चली जाएगी, टू के इक्वल नहीं आएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें क्या चेक करना है, हमारे पास जो इनपुट आ रहा है वो हमारा ट्वेल्व से चेक करने का आ रहा है, और हमारे पास स्टार्टिंग इनपुट क्या है, एट रूट हमने भेज दिया है, और सेकंड पैरामीटर हमारा क्या है, ट्वेल्व है। तो हमें ये चेक करना है कि कहीं ना कहीं हमारी वैल्यूज़ क्या होनी चाहिए, ट्वेल्व के इक्वल होनी चाहिए, अभी भी नहीं है। तो अब इसके लेफ्ट में कॉल जाएगी, लेफ्ट के कॉल में यहाँ पर देखोगे आप ऑलरेडी क्या है, कुछ है ही नहीं, ये कॉल यहाँ से रिटर्न हो जाएगी नल के केस में, मतलब यहाँ पे फॉल्स रिटर्न करके दे देगा ये, ठीक है। तो is left present present in left, ये वाला हमारा ऑलरेडी क्या है, फॉल्स रिटर्न हो चुका है। अब अगली बारी है, ये यहाँ से कॉल बैक जाएगी, बैक जाएगी तो फिर ये राइट के लिए कॉल करेगा, क्योंकि फाइव ने लेफ्ट की कॉल कंप्लीट कर ली है। अब सेकंड कॉल, आप जानते हो कि अगर आपने रिकर्सन पढ़ रहे हो तो रिकर्जन में हमारी कॉल जहाँ पे पॉज हो रखी है वहीं से फिर से स्टार्ट होती है। फाइव के बाद अगर हमारी लेफ्ट कॉल गई है टू के लिए, तो यहाँ से अगली कॉल जो पॉज हो रखी थी राइट वाली वो स्टार्ट हो जाएगी। ये लेफ्ट के बाद अगला कॉल एग्जीक्यूट होगा यहाँ पे, तो अगली कॉल एग्जीक्यूट होने के लिए फाइव के राइट में क्या है, सिक्स, तो सिक्स के लिए कॉल जाएगी, सिक्स और ट्वेल्व। फिर यहाँ पे चेक करेगा क्या सिक्स और ट्वेल्व इक्वल है, नहीं ये तो इक्वल नहीं है, तो फिर आगे बढ़ जाएगी कॉल हमारी। फिर सिक्स यहाँ से फिर से आगे रिटर्न करेगा ये, सिक्स का अगली कॉल हमारी क्या आ जाएगी, लेफ्ट के लिए जाएगी, क्योंकि राइट की कॉल होने के बाद ये लेफ्ट पे जाएगा, सिक्स के लेफ्ट में कुछ है ही नहीं, तो सिक्स के लेफ्ट में कुछ नहीं है तो ये भी फॉल्स रिटर्न कर देगा। लेकिन सिक्स के राइट की कॉल जब जाएगी यहाँ पर, तो ये यहाँ पर ये सेवन आ जाएगा, तो सेवन के केस में भी क्या ये हमारा इक्वल आ रहा है, तो ये भी फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो कहने का मतलब कि जब तक ये इक्वल नहीं होगा हमारा ये, ये वाली कंडीशन हमें क्या है, फॉल्स रिटर्न कर देगी। बट यहीं पर अब कॉल बैक ट्रैक होकर आएगी वापस एट के पास, क्योंकि एट का लेफ्ट वाला पार्ट कंप्लीट हो गया है, एट ने अपने लेफ्ट वाले पार्ट की कॉलिंग कंप्लीट कर ली है। अब एट की कॉल जो यहाँ पर रुकी हुई थी लेफ्ट वाली, अब वो राइट साइड के लिए कॉल जाएगी। राइट साइड के लिए उसने कॉल करी एट के बाद टेन के लिए, तो टेन के लिए भी वो चेक करेगा कि क्या टेन ट्वेल्व के इक्वल है यहाँ पे, नहीं वो भी इक्वल नहीं है। और यहाँ पर वो टेन के लेफ्ट में चेक करेगा, टेन के लेफ्ट में कुछ नहीं है तो फॉल्स यहाँ से रिटर्न कर देगा, टेन के राइट में चेक करेगा तो वो वहाँ पर भी फॉल्स रिटर्न कर देगा। तो इस तरीके से हमारा पूरा ट्री ट्राइवर्स, ट्रावर्स तो हो गया, बट हमारे पास कहीं पर भी ये वाली वैल्यू नहीं मिली ट्वेल्व वाली। तो इस तरीके से हमारे ओवरऑल जो रिटर्न होगा इज प्रेजेंट लेफ्ट साइड से, is present in right side से, दोनों फॉल्स फॉल्स, उस केस में हमारे पास क्या आएगा, वैल्यू फॉल्स आएगा। आई होप कि ये सॉल्यूशन आपको समझ में आ गया है एंड अप्रोच जो मैंने डिस्कस किया है। अगर फिर भी कोई इशू है, कोई डाउट है, you can mention in the comment, I will definitely reply. So मिलते हैं एक नई प्रॉब्लम में, तब तक के लिए take care, bye bye, thank you.